दोस्तू कि आपको पता है कि साल 1997 में एक इंडियन हार्ड सर्जन ने इंसान के शरीर में सूर का दिल लगाया था असम के डॉक्टर धनीराम बर्वा ने काफी रिसर्च इसकी बाद हंकों के डॉक्टर जोनाथन होकेशिंग के साथ मिलकर एक 32 साल के हार्ड पेशिंट का दिल निकाल कर वहाँ पर सूर का हार्ड ट्रांस्परांट किया था और उसके बाद कुछ ऐसा हुआ जिसकी डॉक्टर से उमीद भी नहीं की थी सिर्फ साथ दिन के बाद इंफेक्शन के कारण मरीज ही मौत हो गई तुनों डॉक्टर्स को गिरतार करके जेल भीज दिया गया और डॉक्टर बरुवा की रिसर्च और क्लिनिक पर ताला लग गया लोगों निनके काम को गलत बताया और पागल कहने लगे लेकिन इस खटना के करीब 20 साल बाद दुनिया भर के सैंटिस्ट को ये पता चला कि सूर एक ऐसा जानवर है जिसके अंग इंसानों में ट्रांस्प्रांट करना जादा सेफ है इसके लिए जर्मनी में जैनेटीकली इंजिनियर्ट पिक्स भी तैयार किये जा चुके है और FDA ने इन सूरों के स्किन को इंसानों पर ट्रांस्प्रांट करने की पर्मिशन भी देती है आने वाले कुछ सालों में इन पिक्स के हार्ड लंग्स और किड्नी इंसानों में ट्रांस्प्रांट किये जाएंगे दोस्तों डॉक्टर धनीराम वर्वा के रिसर्च को रोकना सही था या गलत आप कमेंट सेक्षिन में हमें इस जरूर बताएगे